ओम शांति। निरहंकारी बाप, मीठा बाप, संगम युग पर आकर हम बच्चों के साथ सर्व संबंध निभाते हैं। हमें मात, पिता, बंधु, सखा सर्व संबंधों की रसना देते हैं। और आज उसी मीठे बाप ने हमें अपने जैसा मीठा, लवली बनने की मीठी शिक्षाएं दी। तो आइए रिवाइज करते हैं उन्हीं मीठी शिक्षाओं को। आज के 31 मार्च 2022 के महावाक्यों की विशेष बातें इस प्रकार हैं। ऊंच पद पाने वाले तकदीरवान बच्चों की निशानियां क्या हैं? बहुत मीठे होंगे, बहुत सुखदाई होंगे, कोई लोभ नहीं रखेंगे, मुख से सदैव रतन निकालेंगे, कोई खराब काम नहीं करेंगे, यज्ञ सेवा में हड्डी हड्डी लगाएंगे, इस पुरानी दुनिया को देखते हुए भी नहीं देखेंगे। उनको यह ख्याल कभी नहीं आएगा कि जो तकदीर में होगा देखा जाएगा। गृहस्थ व्यवहार में रहते हुए क्या करना है? बाप को याद करना है, श्रीमत बिगर कोई काम नहीं करना है। शिव बाबा से हम बच्चों के कौन-कौन से संबंध हैं? गुरु, दादा, माता, पिता, टीचर, साजन। हमें किन बातों को याद रखना है? श्रीमत पर चलना है, बाबा से वर्षा लेना है। ऊंच पद पाने का आधार क्या है? याद, पढ़ाई, सर्विस। यदि सच्ची कमाई करते कुछ भी उल्टा कर्म हो जाए तो उसका परिणाम क्या होता? दुर्गति हो जाती, घाटा पड़ जाता, पद भ्रष्ट हो जाता, नरक में चले जाते, सौ गुणा दंड मिलता। आज बाबा ने पढ़ाई के विषय में क्या कहा? यह पवित्र पढ़ाई है, पढ़ेंगे तो ऊंच पद पाएंगे। पढ़ाई में एम ऑब्जेक्ट रहती है, गृहस्थ व्यवहार में रहते इस पढ़ाई को पढ़ना है। स्टूडेंट को पढ़ाई के अलावा कोई बात बुद्धि में नहीं रहनी चाहिए। हमें किन बातों की धारणा करनी है? सुखदाई बनना है, देह अभिमान छोड़ना है, कड़वापन निकाल देना है, मुख से सदैव रतन निकालने हैं, आपस में लड़ना झगड़ना नहीं है, मीठा बन माँ बाप का शो करना है, बाप जैसा मीठा और लवली बनना है, यज्ञ सेवा में हड्डी हड्डी स्वाहा करनी है, कोई भी काम श्रीमत के बिना नहीं करना है।
ये थी Aaj ki Murli की विशेष बातें। हम गॉडली स्टूडेंट्स हैं, हमारा कर्तव्य है पढ़ाई, पढ़ाई और केवल पढ़ाई। पढ़ाई के अलावा हमारा ध्यान अन्य किसी बात में नहीं जाना चाहिए। और आज सारा ही दिन हम अपने बोल पर अटेंशन दें। बाप समान निरहंकारी बन मीठे बोल ही बोलने हैं। ओम शांति।